Hello students, I hope you all are doing well. आज हम लोग बात करेंगे डाइवर्सिटी के बारे में, तो चलिए शुरू करते हैं। डाइवर्सिटी का मतलब क्या होता है? Diversity is defined as the variety of living organism. Diversity को हम लोग डिफाइन करते हैं किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म की वैरायटी जो होती है। जैसे मान लो आप लोगों ने मैंगो खाया होगा, कई तरह की वैरायटी आती है मैंगो के। आप लोगों ने इंसान को देखा होगा, इंसानों की कई वैरायटी आती है, कोई अच्छे होते कोई बेकार होते हैं। खैर ये तो जो का पार्ट, लेकिन कोई रशियन हो गए, कोई अमेरिकन हो गए, इंडियन हो गए, पाकिस्तानी हो गए, डिफरेंट डिफरेंट वैरायटी हो गए इंसान के। इसी तरह हमारे लिविंग ऑर्गेनिज्म की भी डिफरेंट डिफरेंट वैरायटी होती है। जैसे कि आप लोग सोचोगे कि सिर्फ एंट स्पीशीज के करीब दस हज़ार से ज़्यादा वैरायटी है एंट की। इसी तरह जो हमारी ट्रीज वगैरह हैं उनकी बहुत ज़्यादा वैरायटी है। तो अगर हम सारे स्पीशीज को कलेक्ट कर लें तो बहुत वैरायटी हमको दिख जाएगी। वैरायटी हमको अलग अलग लेवल पे दिखती है, जैसे साइज के लेवल पे वैरायटी दिखती है। अब भैया साइज के लेवल का क्या मतलब है? अगर आप लोग क्लास में बैठो और क्लास में सिर्फ खड़े होके एक बार चारों तरफ अपनी नज़र घुमाओ तो आप लोग क्या देखोगे, कोई बच्चा क्या है, कोई किसी की हाइट ज़्यादा है, किसी की हाइट छोटी है, किसी की कम, किसी की और कम है, यानी कि आपको अपने क्लास में करीब कई वेरिएशन दिख जाएंगे। अगर 500 स्टूडेंट है तो आपको 500 वेरिएशन आपको सिर्फ अपने क्लास में मिल जाएंगे। सेम चीज कलर के बारे में, कलर में भी काफी वेरिएशन होता है ना। कुछ लोग कहते हैं नहीं हम तो गोरे हो गए, भैया गोरे हो गए तो कितने गोरे हो, है ना, कम गोरे हो कि ज्यादा गोरे हो कि बिल्कुल गोरे नहीं हो, है ना। तो कलर में भी काफी वेरिएशन हो जाता है। न्यूट्रिशन में भी काफी वेरिएशन होता है। ऑटोट्रॉपिक न्यूट्रिशन है कि हेट्रोट्रॉपिक न्यूट्रिशन है। ऑटोट्रॉपिक में भी फोटोसिंथेटिक है कि केमोसिंथेटिक है। फोटोसिंथेटिक क्या है भैया, सनलाइट से तुमने न्यूट्रिशन ले लिया, ठीक है, सनलाइट से इनऑर्गेनिक सब्सटेंस को ऑर्गेनिक सब्सटेंस में कन्वर्ट कर लिया। केमोसिंथेटिक क्या है, केमिकल से, ठीक है, तुम अपना न्यूट्रिशन बना रहे हो, जैसे हाइड्रोजन सल्फाइड गैस वगैरह यूज करते हैं न्यूट्रिशन बनाने के लिए कुछ बैक्टीरिया, ठीक है ना, तो ये न्यूट्रिशन के लेवल पे हो गई। इसी तरह अगर हेट्रोट्रॉपिक में जहाँ सैप्रोफिटिक है, पैरासिटिक है कि होलोजोइक है, समझ बात आ रही, तो इस तरह डिफरेंट डिफरेंट तरह के न्यूट्रिशन होते हैं। इसके बाद बिहेवियर की बात करें, उनका बिहेवियर कैसा है, वो कहाँ पे रहते हैं, क्या करते हैं, ये सारी चीजें बिहेवियर में आ जाती है। और हैबिटेट बहुत इंपॉर्टेंट है कि वो कहाँ पे रहते हैं। आप लोग जान के आश्चर्यचकित हो जाओगे कि बैक्टीरिया हर जगह पाए जाते हैं। अगर आप कहेंगे बैक्टीरिया दूसरे प्लेनेट में है तो बिल्कुल बैक्टीरिया दूसरे प्लेनेट में भी पाए जाते हैं, आप बिल्कुल सही सोच रहे हैं। अगर आप सोचेंगे बैक्टीरिया ज्वालामुखी में पाए जाते हैं तो बिल्कुल ज्वालामुखी में पाए जाते हैं। आप सोचेंगे बैक्टीरिया आपके पेट में है, हाँ पेट में, आपके कंप्यूटर में, कंप्यूटर में, मतलब हर जगह bacteria is found each and everywhere. बड़ा खतरनाक है। आगे पढ़ते हैं। Term biodiversity coined by Walter G Rosen in 1986। अब बायोडाइवर्सिटी टर्म किसने दिया भाई साहब? वॉल्टर जी रोजेन, है ना, बड़ी अम्मा टाइप के थे, है ना, तो इन्होंने वॉल्टर जी रोजेन ने 1986 में बायोडाइवर्सिटी टर्म दिया। The warm and humid tropical regions of earth between Tropic of Cancer and Tropic of Capricorn is called region of mega diversity. अब भैया ये सोचने वाली बात है कि जो बायोडाइवर्सिटी है, बायोडाइवर्सिटी सबसे ज्यादा आखिरकार पाई तो पाई कहाँ जाएंगी। एक चीज हमको ये बताओ, आप लोग एक दो जगह शादी पड़ी है, एक जगह शादी है पुराने टाइप की, है ना, वहाँ पे सिर्फ पूड़ी कचौड़ी खिला दी और बैठाल के तुमको चपक की कुंडक सब्जी खिला दी है, और दूसरी जगह है चाट है, फुल्की है, टिकिया है, यानी सब कुछ है। तो आप कहाँ जाना पसंद करोगे भैया? जहाँ पे चाट फुल्की टिकिया ज्यादा होगी। समझ बात आ रही ना? इसका क्या मतलब हो, तुम वहीं पे जाओगे जहाँ पे तुमको खाना अच्छे से मिल जाएगा। तो सेम चीज यह यहाँ पे भी है कि जो बायोडाइवर्सिटी, बायोडाइवर्सिटी कहाँ पे ज्यादा होती है? ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न के बीच का एरिया। जैसे मान लो ये आपका अर्थ है, अर्थ के बीच से इक्वेटर के, तो इक्वेटर की कुछ ऊपर का रीजन और इक्वेटर के नीचे का रीजन, वहाँ पे भाई साहब खूब डाइवर्सिटी पाई जाएगी। इस वजह से उस रीजन कहते हैं मेगा डाइवर्सिटी। अब मेगा डाइवर्सिटी पाए जाने का रीजन भाई साहब क्या होता है? वार्म एंड ह्यूमिड। वार्म का मतलब सन की लाइट भाई साहब कायदे की है, यानी कि वहाँ पे सन की लाइट काफी है जिससे कि फोटोसिंथेसिस बेटर वे में हो जाएगा। और दूसरा ह्यूमिड कंडीशन, ह्यूमिड कंडीशन का क्या मतलब है कि वहाँ पे जो पानी है, वाटर भी अवेलेबल है, ठीक है, जो कि प्लांट के ग्रोथ के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। नहीं तो कह दो नहीं भैया वार्म कंडीशन दे दो बस, ह्यूमिड हमको ना दो, तो भैया वार्म कंडीशन मिलेगी तो पूरे पूरा रेगिस्तान बन जाएगा। अब मेगा डाइवर्सिटी कंट्री कितनी होती है भाई साहब? बारह होती है। Brazil, Colombia, Ecuador, Peru, Mexico, Zaire, Madagascar, Australia, China, India, Indonesia और मलेशिया। आपको जान के खुशी होगी कि आपका इंडिया भी मेगा डाइवर्सिटी कंट्री में आता है, यानी इंडिया में भी स्पीशीज रिचनेस है, डाइवर्सिटी है बेटर तरीके की, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, type of species diversity. Species diversity के टाइप्स कितने हैं? अब आप लोग कहेंगे भैया स्पीशीज क्या होती है? तो the organism which are able to reproduce and form a fertile offspring is known as species, ठीक है। ऐसे ऑर्गेनिज्म जो आपस में रिप्रोड्यूस करते हैं और फर्टाइल ऑफस्प्रिंग बना लेते हैं उसको हम लोग स्पीशीज कहते हैं। अब आप लोग कहेंगे कि डंकी और हार्स हॉर्स ने आपस में क्रॉस कर लिया, म्यूल बन गया है ना, तो आपस में क्रॉस तो कर लिया, लेकिन भैया म्यूल खच्चर होता है ना, वो आगे रिप्रोड्यूस नहीं कर सकता, तो जो ऑफ स्प्रिंग बननी चाहिए फर्टाइल बननी चाहिए। पहला हम लोग पढ़ेंगे diversity, point diversity. Point diversity यानी जो बहुत माइक्रो लेवल पे हम लोग डाइवर्सिटी देखते हैं। जैसे आपने एक पत्ती देख ली, दूसरी पत्ती देख ली, दोनों को कंपेयर किया, भैया एक पत्ती दूसरे तरीके, दूसरी पत्ती दूसरे तरीके, ये क्या हो गया पॉइंट डाइवर्सिटी, यानी बहुत छोटे स्केल पे डाइवर्सिटी। इसका क्या मतलब है? Diversity present on small scale. जो डाइवर्सिटी स्मॉल स्केल पे प्रेजेंट होती है, जैसे मान लो आपने आम के दो पत्ते ले लिए, अब आप दोनों कंपेयर कर रहे हो, भैया कुछ ना कुछ डिफरेंस तो मिल ही जाएगा, एक पत्ता दूसरे पत्ते के एकदम सिमिलर थोड़ा होगा, तो इसी को हम लोग माइक्रो हैबिटेट कहते हैं कि आप लोग एकदम छोटी छोटी चीजों में एकदम डेप्थ में जाके पढ़ रहे हो, है ना, तो ये हो गया माइक्रो हैबिटेट, ठीक है, पॉइंट डाइवर्सिटी। दूसरा हम लोग अल्फा डाइवर्सिटी बात करेंगे। अल्फा डाइवर्सिटी क्या होती है? लोकल डाइवर्सिटी। इसमें हम कंपेयर करते हैं सिंगल प्लांट को, यानी एक सिंगल प्लांट को दूसरे सिंगल प्लांट से, किसी के भी आम आम को कंपेयर कर लो, आम पीपल को कंपेयर कर लो, किसी भी प्लांट को कंपेयर कर लो, तो ये आती है अल्फा डाइवर्सिटी यानी लोकल डाइवर्सिटी। तीसरा गामा डाइवर्सिटी। गामा डाइवर्सिटी क्या होती है? Represent diversity of large unit such as land, island और लैंडस्केप। आइलैंड यानी एक पूरा आइलैंड, उसमें कितनी तरह की डाइवर्सिटी पाई जा रही है, ये सारी चीजें गामा डाइवर्सिटी में आती है। जैसे group of plant occurring together, आठ दस तरह के प्लांट हैं, उन सारे प्लांट को आपस में कंपेयर कर लो, ठीक है, तो ये गामा डाइवर्सिटी के अंतर्गत आ गया।
इसके बाद चौथी डाइवर्सिटी है एप्सिलॉन डाइवर्सिटी। एप्सिलॉन डाइवर्सिटी क्या होती है? रीजनल डाइवर्सिटी। एक पर्टिकुलर रीजन में कितने डाइवर्सिटी पाई जाती है, जैसे फॉरेस्ट, ठीक है ना, फॉरेस्ट एक पर्टिकुलर रीजन हो गया भाई साहब, जंगल में कितनी डाइवर्सिटी पाई जाएगी। इसको फिर से समझो, पॉइंट डाइवर्सिटी पत्ती के लेवल पे, ठीक है, पत्ती कंपेयर कर लो, सिंगल प्लांट अल्फा डाइवर्सिटी यानी एक ही तरह के प्लांट को आपस में कंपेयर कर लो, गामा डाइवर्सिटी कई प्लांट, ठीक है, आठ दस प्लांट का ग्रुप ले लो उसको कंपेयर करो, एप्सिलॉन डाइवर्सिटी पूरा पूरा जंगल, उसमें सारी चीजें डाइवर्सिटी निकालना है ना, उसमें सिर्फ प्लांट को मत लेना, सबको ले लेना, हाथी घोड़ा सारी चीजें, ठीक है ना। तो यहाँ तक समझ में आ गया होगा टाइप ऑफ स्पीशीज डाइवर्सिटी चार तरह की होती है, पॉइंट, अल्फा, गामा और एप्सिलॉन। आगे पढ़ते हैं हम लोग, टैक्सोनॉमी क्या होती है। अब एक चीज ये सोचो आप लोग कि खूब ढेर सारे ऑर्गेनिज्म आप ढूंढे जा रहे हो, ढूंढे जा रहे हो, ढूंढे जा रहे हो, और उसको सिर्फ ढूंढ ढूंढ के भाई साहब रख लो, रटो ना उसको, क्या होगा, सब भूल जाओगे कुछ दिन के बाद, उसके भी कैरेक्टरिस्टिक फीचर भूल गए, उसके भी भूल गए, और कितना रटोगे, समझ बात आई, एक दो तो हो तो रख लो। अब बिलियन बिलियन स्पीशीज डाइवर्सिटी सिर्फ है, स्पीशीज गिनोगे भाई साहब निपट जाओगे, बीस पच्चीस पीढ़ी लग जाएगी, है ना। तो हम लोग उसको क्या करते हैं, अलग अलग ग्रुप में क्लासिफाई कर लेते हैं। तो वही चीज है, टैक्सोनॉमी होती क्या है, taxonomy is biological science deal with identification, nomenclature and classification. Taxonomy में आइडेंटिफाई करो पहले, है ना, पहचानो, नामकरण करो और क्लासिफाई कर दो, चाचा तुम यहाँ पे रहो, अब यहाँ से तुमको निकलना नहीं, ठीक। क्लासिफिकेशन में हम एक पर्टिकुलर कैटेगरी, एक पर्टिकुलर ग्रुप दे देते हैं उसको। आगे बढ़ते हैं, टैक्सोनॉमिक प्रोवाइड साइंटिफिक नेम। अब भैया टैक्सोनॉमिक्स बड़े होशियार थे, है ना, साइंटिफिक नेम प्रोवाइड करते हैं। साइंटिफिक नेम क्यों प्रोवाइड करते हैं? ताकि वो ऑल ओवर वर्ल्ड सेम रहे। इसका क्या मतलब है भैया, साइंटिफिक नेम का ये फायदा होता है, जैसे मान लो एक ही नाम पूरे दुनिया में चलता है, समझ बात है, तो ये साइंटिफिक नेम का बेनिफिट हो गया। नहीं पता है तुम यहाँ पे हो, यहाँ से अमेरिका के बोले आम चाहिए, भाई साहब कायदे से आम मिल जाएगा वहां पे, है ना, यानी नहीं मिलेगा, लोग पहचान ही नहीं पाएंगे। लेकिन आप लोग कहोगे भैया मैंगीफेरा इंडिका चाहिए, कहेंगे भैया बिल्कुल नाम ले लो, समझ बात आई। तो एक नाम होने से क्या पता चलता है कि सारी चीज का बेनिफिट रहता है। आप लोग अपने स्कूल में, अब स्कूल में क्या हुआ कि कोई लड़का, अब उसका नाम स्कूल में उसको घर वाले कल्लू कहते हैं, अब वो पता चला स्कूल में आके क्या भैया कल्लू बुला दो, वो कहा जाने कल्लू कौन है, है ना। तो एक प्रॉपर उसका नाम होगा जो कि सब लोग जानते होंगे, मान लो रामू, श्यामू, जो भी नाम हो, तो उस नाम से बुलाओगे तो उसको बुला दिया जाएगा। तो यही फायदा होता है किसका, साइंटिफिक नेम का। और साइंटिफिक नेम की शुरुआत किसने की, लीनियस। बहुत योगदान है इनका बायोलॉजी में। Binomial nomenclature system इन्होंने दिया था लीनियस ने, ठीक है। और टू Kingdom classification system भी किसने दिया था, लीनियस ने दिया था। तो बहुत चीज इन्होंने किया है। पढ़ते Binomial nomenclature system लीनियस में डेवलप किया। Binomial nomenclature मतलब एक नाम दो नाम यूज, सॉरी एक का नाम दो उसमें यूज होगा, जैसे Mangifera indica, Homo sapiens, Rana tigrina, ठीक है ना। तो लीनियस ने क्या किया था, Binomial nomenclature system दिया था और अपनी स्पीशी, अपनी बुक स्पीशीज प्लांटेरम में इसका सबसे पहले डिस्कस किया था। इस वजह से इनको कहा जाता है फादर ऑफ टैक्सोनॉमी। आगे पढ़ते हैं हम लोग, in binomial nomenclature system the first name genus is written in capital letter, ठीक है। Binomial nomenclature system में पहला जो नाम होगा वो कैसे होगा, कैपिटल लेटर से, और दूसरा सेकंड नेम स्पीशीज कैसे होगा, स्मॉल लेटर। याद रखना पहला भाई साहब जेनस होता है और दूसरा स्पीशीज होता है। तो पहला जेनस कैसे होगा, कैपिटल लेटर, और स्पीशीज कैसे होगा, स्मॉल लेटर। और जब हम इसको लिखेंगे या प्रिंट करेंगे तो ये प्रिंट होगा इटैलिक्स में, और जब इसको हाथ से लिखा जाएगा तो भैया नाम लिख के सेपरेटली अंडरलाइन कर देना। यहाँ एग्जांपल नहीं देने पाए इसके लिए बहुत बहुत सॉरी, लेकिन बता दे रहे जैसे होमो सैपियंस तुमने लिखा, होमो को अलग लाइन अंडरलाइन करो, सैपियंस को अलग अंडरलाइन करो, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। आगे पढ़ते हैं हम लोग Basis of classification. अब classification करोगे किस बेस पे? तो पहला फॉसिल एविडेंस के आधार पे, जैसे मान लो कहीं पे कोई हड्डी पाई गई, अब वो चिड़िया की हड्डी है, तुम कहोगे नहीं भैया इंसान की हड्डी है, नहीं तो कह दो नहीं हमारे जो पूर्वज थे वो उड़ते थे, तो ऐसा तो होगा नहीं। चिड़िया की हड्डी है तो उसको चिड़िया में ही डालोगे, और अगर इंसान की हड्डी है, ह्यूमन बोन है, तो उसको ह्यूमन बोन के ही classification में आप लोग डालोगे। तो सेम चीज है। पैलेंटियोलॉजी, पैलेंटियोलॉजी क्या होती है? Study evidence of past life in the form of fossil, ठीक है, जो पास्ट लाइफ है उसको फॉसिल के फॉर्म में पढ़ना, यानी स्टडी ऑफ एन फॉसिल या डेड रिमेन्स, उसको हम लोग क्या बोलते हैं? पैलेंटियोलॉजी। और ये हमारी काफी मदद करती है classification में। क्यों मदद करती है? अगर हमको किसी चीज का कोई डेड रिमेन मिलेगा तो हम लोग उसको कंपेयर कर लेंगे कि ये किस ग्रुप से बिलोंग करता है, फिर उसी में उसको क्लासिफाई कर देंगे। तो ये चीजें इंपॉर्टेंट हो गई है। आगे बढ़ते हैं टैक्सोनॉमिक और सिस्टमैटिक। सिस्टमैटिक क्या होती है? On the basis of evolutionary relationship, आपस में इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप लोगों के बीच में जानना। एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप कैसा होता है? अगर सोचो सिस्टमैटिक ना होता तो हम लोग कैसे जानते कि वेल मछली नहीं हमारे ही एंसेस्टर से निकले, क्योंकि वेल मछली को तो लोग मछली समझते हैं, समझ बात आ रही है। और इसी तरह एल्गी, एल्गी बेचारा हरा हरा सा कहीं काई पड़ा रहता और उसका कंपेयर इतने बड़े मतलब भौकाली प्लांट से कहाँ होने पाता। तो सेम चीज है, सिस्टमैटिक क्या होता है? एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप, हम उनमें काफी कैरेक्टर कॉमन ढूंढते हैं जो कि उनमें सब में कॉमन है, और उस बेसिस पे हम लोग उसको सिस्टमैटिक के आधार पर, इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप के आधार पर उसको आपस में डिवाइड कर देते हैं। इसमें हम और चीजों की मदद लेते हैं, जैसे it tend to deal with information obtained from museum, ठीक है, म्यूजियम से भी कुछ इंफॉर्मेशन पता चलती है। स्पेसिमेन, जैसे मान लो डेड रिमेन्स होते हैं, स्पेसिमेन जैसे किसी प्लांट का स्पेसिमेन हो गया, तुमने प्लांट को क्या किया, प्रिजर्व कर लिया बायोलैब में या कहीं पे भी प्रिजर्व कर लिया और उसके बारे में तुम स्टडी कर रहे हो, वो स्पेसिमेन हो गया। इसी तरह हिस्ट्री स्टडी, किसी ऑर्गेनिज्म की लाइफ की हिस्ट्री को स्टडी करना, साइटोलॉजी, सेल का स्ट्रक्चर कैसा है। आपको एक चीज जान के हैरानी होगी कि ऐसा माना जाता है कि जो माइटोकॉन्ड्रिया प्लास्टिड है, माइटोकॉन्ड्रिया प्लास्टिड कोई दूसरा ऑर्गेनिज्म था, लेकिन हुआ क्या कि ये जो माइटोकॉन्ड्रिया प्लास्टिड है ये ह्यूमन बीइंग्स या हमारी सेल के सिम्बायोटिक एसोसिएशन, यूकैरियोट से सिम्बायोटिक एसोसिएशन में रहता है, ठीक है, क्योंकि भैया खुद से डिवाइड कर लेता है, खुद का डीएनए उन्हें सारी चीजें, तो ऐसा माना जाता है कि माइटोकॉन्ड्रिया प्लास्टिड बॉडी के बाहर रहते थे, दूसरे इंडिपेंडेंट लिविंग ऑर्गेनिज्म थे, लेकिन ह्यूमन बॉडी में घुस गए और इसके बाद उसके साथ अपना रहने लगे हैं ना कि भैया हम तुम्हारे लिए टीपी बनाएँगे, तुम हमको रख लो अपने साथ, दुनिया की लो क्लास से हमको बचा लो, दुनिया की नजर से बचा लो, तो ये चीजें हैं। आगे बायोकेमिस्ट्री क्या होता है कि केमिकल की स्टडी करना कि हमारे बॉडी में केमिकल रिएक्शन वगैरह कैसे चलती है, मेटाबॉलिज्म कैसे होता है, और साथ साथ में फिजियोलॉजी ऑफ ऑर्गेनिज्म, फिजियोलॉजी यानी बॉडी का जो स्ट्रक्चर वगैरह है, इन सारी चीजों के बारे में। तो इन सारी चीज को हम कंबाइंडली कंबाइन करके सिस्टमैटिक तब इवोल्यूशनरी स्टडी के बारे में पढ़ते हैं। Basis of classification समझ में आ गया होगा। पैलेंटियोलॉजी क्या होता है फॉसिल के लेवल पे, और सिस्टमैटिक इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप की एक दूसरे से कैसे रिलेटेड है, ठीक है, और इन सारी चीजों में हम सारी चीजों की हेल्प लेते हैं। आगे पढ़ते हैं हम लोग classification and evolution. Classification evolution से कैसे रिलेटेड है? अब जिस तरह जिस चीज का एवोल्यूशन हुआ होगा उस तरह से हम उसको क्लासिफाई कर देंगे। जैसे एल्गी क्या था? लोअर प्लांट था, लेकिन हम लोग जानते हैं उसमें क्लोरोफिल होता है और प्लांट के कैरेक्टरिस्टिक फीचर शो करता है, तो हमने उसको प्लांट पे रख दिया, ठीक है ना। इसी तरह और जो लिविंग ऑर्गेनिज्म थे जैसे पोरीफेरा वगैरह, हेटेरोट्रॉपिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन था, सारी चीजें थी, तो हमने उसको कहां पर रख दिया? एनिमल में रख दिया। तो ये सारी चीजें होती है, इसीलिए हम कहते हैं classification एंड इवोल्यूशन। जो classification होता है किस बेसिस पे होता है? इवोल्यूशन के बेसिस पे, यानी उनकी हम पूरी पिछली कुंडली मिलाएंगे और उनकी कुंडली मिला के तब जाके उसको किसी चीज में क्लासिफाई कर देंगे। पढ़ते हैं, the classification of life forms is closely related to evolution. Classification किससे रिलेटेड है बच्चों? एवोल्यूशन से। एवोल्यूशन क्या होता है? The changes which occur from generation to generation, उसको हम लोग एवोल्यूशन कहते हैं। मोस्ट मतलब ऐसे कह सकते हो changes occur from generation to generation, यानी वेरिएशन होता है, collection of variation is known as evolution. Most life form that we should have arises by accumulation of changes in body design that allow organism to survive better. आज हम जितनी भी डाइवर्सिटी देख रहे हैं वो सारी डाइवर्सिटी या वो सारे लाइफ फॉर्म या वो सारे टाइप्स क्यों है? वो इस वजह से है क्योंकि उन्होंने अपने आप को बदला, और अपने आप को उन्होंने कैसे बदला? खुद को बेटर सर्वाइव करने के लिए। जैसे मान लो कैक्टस है, कैक्टस में इससे पहले माना जाता है पत्ती पाई जाती थी, अब पत्ती पाई जाती थी बेचारा रेगिस्तान में, रेगिस्तान में निपट जाएगा, है ना, तो उससे अपने आप को बदल लिया, बोला ठीक है भैया पत्ती नहीं हम कांटे लाएंगे, अब पानी लेके दिखाओ। समझ बात आ रही? तो ये सारी चीजें हो गई। और उसकी जो मतलब स्टेम वगैरह थी फ्लैशी हो गई, उसमें भी वाटर होने लगा, तो ये सारी चीजें हैं, वो भी वाटर स्टोर करता है, स्टोमेटा सकेन हो गया, तो ये सारी चीजें हैं। आगे Charles Darwin first describe the idea of evolution. सबसे पहले आइडिया ऑफ इवोल्यूशन किसने दिया? हमारे चार्ल्स डार्विन जी ने। और किस किताब में? ओरिजिन ऑफ स्पीशीज, जो कि पब्लिश हुई थी 1839 में। आगे पढ़ते हैं, the idea of evolution is connected to idea of classification. Evolution connected है classification से, जैसा कि हेडिंग है। कैसे कनेक्टेड है? Because some group of organism which ancient body design have not change much, क्योंकि कुछ ऐसे ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिज्म है जो बहुत ज्यादा चेंज नहीं हुए। फॉर एग्जाम्पल बैक्टीरिया पहले भी वैसे थे, आज वो वैसे हैं। समझ बात आ रही ना? का बैक्टीरिया चेंज हुए? बिल्कुल नहीं चेंज हुए, तो इस वजह से सेम चीज है। लेकिन अब जो चेंज हो गए उनका क्या इलाज है? तो जो चेंज हुए लेकिन उनकी जो एंशिएंट बॉडी डिजाइन है, यानी पुरानी वाली बॉडी डिजाइन है, उसको हम लोग बोलते हैं प्रिमिटिव और लोअर ऑर्गेनिज्म। और जिनकी बॉडी डिजाइन भी भैया कॉम्प्लेक्स हो गई वो हायर ऑर्गेनिज्म। जैसे हम लोग इंसान है ना, बड़ा खुश हो रहे होगे अपने आप को सुन के, हम लोग कैसे हायर ऑर्गेनिज्म है। तो वही चीज है यहाँ पे, the other group of organism that evolved are placed into two group. The first group with ancient body design, जिनके पास अब भी पुरानी बॉडी डिजाइन है वो क्या है? प्रिमिटिव और लोअर। और जिनका बॉडी डिजाइन काफी डेवलप हो चुका अब उनको क्या कहते हैं बच्चों? कॉम्प्लेक्स या फिर हायर ऑर्गेनिज्म, जैसे ह्यूमन बींग्स। आगे पढ़ते हैं हम लोग, artificial and natural system of classification. दो तरह का classification system था, पहला आर्टिफिशियल और दूसरा नेचुरल। आर्टिफिशियल वाले में क्या था कि भैया कोई कुछ भी आए अपना कुछ भी आके कह दिए, बोला यही होगा। अब उस टाइम पे लोगों को ज्यादा जानकारी थी नहीं, तो लोग भी सोचते भाई साहब ये सामने वाला बता रहा है जरूर बड़ी अम्मा टाइप का होगा, हम लोग तो बेवकूफ इंसान है। जैसे आप लोगों को होता नहीं, कोई भाई साहब अगर आप लोग कुछ ना पढ़ो लिखो और कोई बता के चला गया भैया रात में छत पे खड़े हो जाना, तारे को तारे को इशारा करके अपने पास बुला लेना, स्टार तुम्हारे पास चला गया, तुम कहोगे भाई साहब जरूर सही बात है।
और तुम उसको प्रैक्टिकल तो करोगे नहीं। तो सेम वही चीज है आर्टिफिशियल system of classification. सबसे पहले अरस्तु, अरस्तु आए, इन्होंने बोला कि हम चीजों को क्लासीफाई करेंगे कि वो कहाँ रहते हैं, लेकिन ये चीज बिल्कुल गलत है क्योंकि लैंड में लैंड में इंसेक्ट भी रहते हैं, इंसान भी रहते हैं। तो इन, इंसान लोगों को बड़ा बुरा लगा, बताओ भाई साहब ये किससे कंपेयर कर रहा है, हमको कीड़ों मकोड़ों से कंपेयर कर रहा है, हमारा इनका क्या साथ बोल रहा है, हम लोग कॉमन इंसेक्टर्स हैं। तो बड़ा बहुत दुख की बात थी। आगे अगर हम सी और एयर की बात करें, समुद्र की बात करें, तो समुद्र के साथ भी भाई साहब वही दिक्कत है। अब समुद्र में पता चला दरियाई घोड़ा भी रह रहा है, मगरमच्छ भी रह रहा है, मछली भी रह रही है। अब मगरमच्छ गया मछली खाने, मछली कह रही है भैया हमको छोड़ दो, है ना, हम लोग सेम इंसेक्टर के हैं। तो बड़ा दुख हुआ मछली को भी मगरमच्छ को भी, है ना, मगर मछली की तो बल्ले बल्ले, मगरमच्छ बेचारा भूखा ही मर गया। और इसी तरह हवा में अब पता चला जो हवा में रहते उसको कहते हैं भैया तुम सब सेम इंसेक्टर के हो, है ना, पता है टिड्डा उड़ रहा है या फिर तितली उड़ रही है, कह दी भैया ये चिड़िया की दोस्त है, सहेली है, तो ऐसा थोड़ी नहीं है। तो अरिस्तो का ये फेल हो गया, ठीक है, जो हैबिटेट के बेसिस पे इन्होंने बांटा था कि कौन कहां रहता है। दूसरा थियोफ्रेस्टस, थियोफ्रेस्टस आए और ये पेड़ को भाई साहब बांट के चले गए, पेड़ को बांट के चले गए ट्रीज, श्रब्स और अंडर हब्स और हब्स में, और दो चीज पे और बांटी इन्होंने भी, हैबिटेट का सहारा लिया और लाइफ स्पैन का सहारा लिया, कौन कितने साल जीता, लेकिन ये भी बहुत ज्यादा गलत है। अब पता चला तुम सोचो कि तोता 140 साल जीता तो इंसान थोड़ा हो गया, है ना, या फिर कोई प्लांट या फिर मच्छर कुछ दिन तक जीता और कोई लिविंग ऑर्गेनिज्म उसके बराबर जीता, तो लाइफ स्पैन बिल्कुल नहीं हो सकता, क्योंकि किसी का लाइफ स्पैन ज्यादा होता है, किसी का लाइफ स्पैन कम होता है, और हम साइज के बेसिस पे, लाइफ स्पैन के बेसिस पे कंपेयर नहीं कर सकते। इसके बाद लीनियस आए, लीनियस की किताब थी सिस्टमा नेचर, उस यानी classification ऑफ नेचर, उसमें उन्होंने सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक ऑर्गेनिज्म के लिए, ठीक है, उनके सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक के हिसाब से उनको अलग-अलग कैटेगरी में डिवाइड किया, जैसे प्लांट में स्टेम एंड वॉरल्स के बेसिस पे, लेकिन इनका भी ये चीज यहाँ पे पूरी तरह से फेल हो गया, यानी इररिलेवेंट था। आगे पढ़ते हैं हम लोग, नेचुरल system of classification में भी लीनियस आगे देखो, बड़े होशियार है, हर जगह अपनी मौजूदगी मतलब दिखा रहे हैं। लीनियस ने टू Kingdom classification system दिया, ठीक है, टू Kingdom classification system, और इसमें इन्होंने क्या रखा, प्लांट और एनिमल। इसके बाद हैकले आए, इन्होंने थ्री Kingdom classification system कर दिया, इसमें इन्होंने एक अलग सी चीज जोड़ दी जिसको क्या जोड़ा, प्रोटिस्टा, यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म के लिए, क्योंकि अब प्लांट एनिमल ने कहा भैया हम यूनिसेलुलर वाले को अपने साथ नहीं रखेंगे, इनको बड़ी शर्म महसूस हो रही थी, तो उन्होंने प्रोटिस्टा को लात मार के बाहर निकाल दिया। तो प्रोटिस्टा के पास हैकले आए, बोले हम तुमको सहारा देंगे, और प्रोटिस्टा को किसमें रख लिया बच्चों, यूनिसेलुलर में। इसके बाद आर एच विटाकर आए, आर एच विटाकर ने दो किंगडम और बढ़ा दिया, तो इनका फाइव Kingdom classification हो गया, और इसमें इन्होंने मोनरा बढ़ाया बैक्टीरिया के लिए और फंजाई किंगडम बढ़ाया फंजाई के लिए, ठीक है, ऐसे प्लांट के लिए जिसमें कि क्लोरोफिल नहीं होता था। आगे कार्ल वोस, कार्ल वोस ने सिक्स Kingdom classification system दिया और इन्होंने मोनरा को और दो पार्ट में बांट दिया, Archaebacteria, eubacteria. तो लीनियस में आप समझ सकते हैं two kingdom classification plant animal, Haeckel three kingdom classification plant animal और प्रोटिस्टा। प्रोटिस्टा में क्या आते थे, unicellular organism. Robert Whittaker, R H Whittaker, R H Whittaker ने क्या किया, फाइव Kingdom classification system, इसमें इन्होंने क्या किया, Monera, Protista, Fungi, Plantae, Animalia. अब मोनरा को अलग करने की क्या जरूरत है? यूनिसेलुलर में दोनों आते हैं, प्रोकैरियोट्स यूकैरियोट्स दोनों आते हैं। अब इसमें एक था यूनिसेलुलर में प्रोटिस्टा केस में जिसका न्यूक्लियस वेल डिफाइंड था और एक का न्यूक्लियस वेल डिफाइंड नहीं था, तो प्रोटिस्टा ने क्या किया, निकल लो well non well defined nucleus वालों, तो वो किसमें आ गया, फिर वो मोनरा में आ गया, बैक्टीरिया बेचारे आ गए। और फंजाई प्लांट ने फिर इनको लात मार के भगाया कि भैया तुम तो बहुत दिन तक साथ में रह लिए, अब तुम वो निकल लो, है ना, कि तुम्हारे पास क्लोरोफिल है नहीं, तो इनका भी अलग से Kingdom आर एच विटाकर ने बना दिया, बोला हम सबका साथ देंगे। और कार्ल वोज आए, कार्ल वोज ने फिर दो पार्ट में बैक्टीरिया को बांट दिया, Archaebacteria और eubacteria. Archaebacteria जो बहुत पुराने बैक्टीरिया है, eubacteria जो अभी नए नए इवॉल्व हुए, नए नए का मतलब भाई साहब ये नहीं कि कल पैदा होकर चले आए, ऐसा नहीं है, ये भी मतलब पुराने है लेकिन Archaebacteria के कंपेयर में कम पुराने हैं। Modern scheme of five kingdom classification, आज हम लोग फाइव Kingdom classification को मानते हैं। फाइव Kingdom classification में इन्होंने मार्ग्यूलिस और स्टीवार्ट्स, इसको अपने से पढ़ लेना, ठीक है, बहुत ज्यादा प्रोनाउंसिएशन चक्कर में ना जाओ, स्पेलिंग तो लिखा ही है, ठीक है। इन्होंने फाइव Kingdom classification system दिया और इसमें इन्होंने कुछ चीजें चेंज कर दी, जैसे एक प्रोकैरियोट का Kingdom दिया और चार यूकैरियोट का। प्रोकैरियोट का Kingdom क्या था बच्चों, मोनरा। यूकैरियोट यूकैरियोट का Kingdom क्या था, प्रोटिस्टा, फंजाई, प्लांटाई, एनिमलिया। और अगर आपको नहीं पता प्रोकैरियोट यूकैरियोट क्या होता है तो हमारी पुरानी वीडियो में जाइए और उसको वहां से जरूर देखिए, आपका कॉन्सेप्ट एकदम क्लियर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, hierarchy of category और ग्रुप। अब कैटेगरी और ग्रुप पे हम कैसे बांटें तो पढ़ लेते हैं। The main aim of taxonomic study is to assign organism on appropriate place with systematic framework of classification is called taxonomic hierarchy. Taxonomic hierarchy case में हम लोग क्या करते हैं, चीजों को अरेंज करते हैं higher category to lower category. और इसमें हर कैटेगरी को ध्यान देना, बच्चे इसमें बहुत कंफ्यूज होते हैं, इसमें हर कैटेगरी को हम लोग बोलते हैं टैक्सॉन, और टैक्सॉन का प्लूरल फॉर्म है टैक्सा, यानी कि the taxa और category use in classification of plant. जो कैटेगरी हम लोग यूज करते हैं वो क्या है, species, genus, family, order, class, phylum और डिवीजन और Kingdom. इसको अब हम लोग सीधा पढ़ते हैं, Kingdom हो गया, फाइलम हो गया। फाइलम किस केस में यूज होता है, प्लांट के केस में, sorry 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 phylum किस केस में यूज होता है, एनिमल के केस में। और यहाँ पे डिवीजन किसमें यूज होता है, प्लांट के केस में। इसके बाद क्लास हो गया, ऑर्डर हो गया, फैमिली हो गया, जेनस हो गया और स्पीशीज हो गया। आगे बढ़ते हैं हम लोग, स्पीशीज आपस में तो क्रॉस कर सकते हैं लेकिन ना genus, family, order, class, phylum, division और Kingdom, इनके मेंबर आपस में क्रॉस नहीं कर सकते। आगे बढ़ते हैं, all the member of taxon show similar character. एक टैक्सॉन का मेंबर सिमिलर कैरेक्टर शो करता है, जैसे Kingdom, Kingdom में अगर हम लोग Kingdom में अगर हम लोग बात करेंगे वेल मछली भी आती है, ह्यूमंस आते हैं, तो हम लोगों को कैरेक्टर कुछ हद तक सिमिलर है, जैसे लंग्स वगैरह हो गया, ठीक है ना, तो ये सारी चीजें हम लोगों में सिमिलर हो जाती है। इसी तरह स्पीशीज, स्पीशीज में काफी कैरेक्टर सिमिलर हो गए। तो अगर एक टैक्सॉन की बात करेंगे तो उसमें जितने भी मेंबर होंगे उन सबके कैरेक्टर बच्चों काफी हद तक सिमिलर होंगे। वही लिखा है, all the member of taxon show similar characteristic which are different from those of other taxa, जो कि अदर टैक्सा से डिफर होगा। आगे हम लोग पढ़ते हैं, आगे क्या पढ़ेंगे हम लोग, Kingdom monera, monera Kingdom पढ़ते हैं। मोनरा Kingdom आप जानते ही हो, bacteria are the sole member of kingdom Monera. Sole member का क्या मतलब होता है, इसका जान है, इसका प्राण है बैक्टीरिया।
आगे पढ़ते हैं। मोड ऑफ न्यूट्रिशन बैक्टीरिया में कैसा होता है? फोटोसिंथेटिक, केमोसिंथेटिक, यानी सनलाइट से भी और केमिकल से भी, और साथ साथ में हेटेरोट्रॉपिक, यानी कि भाई साहब बहुत डाइवर्सिटी है, सिंपल स्ट्रक्चर लेकिन कॉम्प्लेक्स बिहेवियर। समझ बात आई? देखन में छोटा लागे घाव करे गंभीर, वही स्थिति है, simple structure and complex behaviour. आगे पढ़ते हैं, bacteria are found almost everywhere, हर जगह पाया जाएगा, हाथ, नाक, मुंह, कान, हर जगह। लेकिन आजकल तो वायरस का भौकाल चल रहा है ना, वायरस हर जगह पाया जा रहा है, दैट्स अ जोक अपार्ट, लेकिन बैक्टीरिया हर जगह पाया जाता है और दो पार्ट में बैक्टीरिया डिवाइड होता है, Archaebacteria, eubacteria. Archaebacteria भाई साहब पुराने वाले, eubacteria नए वाले। अब Archaebacteria क्या है? Archaebacteria का जो सेल वॉल होता है पॉलीसैकेराइड से बना है, ठीक है, पॉलीसैकेराइड एंड प्रोटीन, लेकिन इसमें पेप्टाइडोग्लाइकिन नहीं पाया जाता। ये आईपीएमटी का बहुत अच्छा क्वेश्चन। बैक्टीरिया आपस में किस बेसिस पे डिफर करते हैं? तो on the basis of cell wall. 2014 में भी आया था और हमने गलत और हम गलत करके आए थे। आगे पढ़ते हैं, Archaebacteria divided into three group, तीन ग्रुप में डिवाइडेड है, मिथेनोजेंस, थर्मोएसिडोफाइल्स, हेलोफाइल्स। मिथेनोजेंस भैया नाम से पता चल रहा है, मीथेन प्रोड्यूस करेगा, और मीथेन आप लोग जानते हो स्वैम्पी प्लेसेस में होता है, ठीक है, स्वैम्पी प्लेसेस में बैक्टीरिया पाए जाते हैं दलदली इलाकों में। अब दलदली इलाकों में क्या होता है आप लोग अच्छी तरह से जानते हो, वहां पे ऑक्सीजन प्रेजेंट नहीं होता, यानी एनारोबिक कंडीशन इन मेथेनोजेंस को मिल जाती है। They are also responsible for production of methane gas. पता ही है मीथेन का फॉर्मूला क्या होता है, सी एच फोर, और कोवेलेंट कंपाउंड है, ठीक है, यानी इसमें यहाँ पे शेयरिंग से चीजें बन रही है। मीथेन फॉर्मूला क्या होता है, सी एच फोर, ध्यान देना इसको। Methanogens are also found in gut of herbivore, herbivore के गट में पाया जाता है, गट का मतलब पेट में, जिससे कि सेलुलोज के डाइजेशन में मदद करता है। आगे थर्मो एसिडोफाइल्स, थर्मो का मतलब क्या होता है, हॉट, और एसिडोफाइल्स का मतलब एसिडिक एनवायरनमेंट, यानी थर्मो एसिडोफाइल्स ऐसे बैक्टीरिया होते हैं गर्म जगह पे भी पाए जाएंगे और एसिडिक एनवायरनमेंट, तेजाबों में डाल दो तब भी डांस करेंगे भाई साहब, लो कुछ नहीं हुआ हमका, है ना, इस चक्कर में तुमने उनको पकड़ने के लिए हाथ डाल देना तेजाब में। आगे बढ़ते हैं, many uses hydrogen sulphide gas, कई हाइड्रोजन सल्फाइड गैस यूज कर सकते हैं, यानी वही वाला पॉइंट आ गया भाई साहब, कौन सा पॉइंट, केमोसिंथेटिक वाला, ठीक है, and as in their energy source. Halophiles क्या होते हैं, अल्कलाइन एनवायरनमेंट, खारे पानी यानी समुद्र, होशियार हो आप लोग। आगे बढ़ते हैं, eubacteria, eubacteria की सेल वॉल बनी होती है पेप्टाइडोग्लाइकेन, पेप्टाइडोग्लाइकेन का एक और नाम है म्यूरिन, याद रखना इसको, यहाँ पे लिखा नहीं है लेकिन ध्यान दो। On the basis of staining, staining के बेसिस पे हम लोग बैक्टीरिया को दो ग्रुप में बांटते हैं, gram positive, gram negative. Gram positive bacteria क्या होता है, that takes the gram stain, gram positive bacteria gram stain take करता है, इस वजह से इसको ग्राम पॉजिटिव कहते हैं, ठीक है। और ग्राम निगेटिव क्या होता है, ग्राम निगेटिव जो है अपने में स्टेन रिटेन नहीं करता, इस वजह से इसको ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया कहते हैं। अब हमको ये जानना क्यों जरूरी है कौन सा ग्राम पॉजिटिव है कौन सा ग्राम निगेटिव है, इस वजह से क्योंकि कुछ ऐसी दवाएं होती हैं जो ग्राम पॉजिटिव पे काम करती है और कुछ ऐसी दवाएं होती है जो ग्राम निगेटिव पे काम करती हैं, तो ये बहुत जरूरी है इनके बीच का डिफरेंस जानना। इसके बाद the gram staining technique differentiate two type of cell wall construction in bacteria. Gram stain technique से हमको पता चल जाता है कि दो बैक्टीरिया होते हैं या जो भी बैक्टीरिया होते हैं उनके सेल वॉल में आपस में कहीं ना कहीं डिफरेंस होता है। आपको वीडियो पसंद आई तो बिल्कुल सही बात है, लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, be happy and keep on smiling. Thank you.